इस अंतान्ता या बांचपन के 25 से 35 प्रतिशत केसेज में फिल्यूपिन ट्यूब्स का बंध होना प्रवोख कारण होता है बिना ओपरेशन कैसे खुल है क्या प्राकर्थिक तरीके हैं जो कि फुल प्रूफ है आज के वीडियो में इस सारी बाते हम जानने वाले हैं हलो अब्रिवन स्वाकत है आप सबीका ये तुप साहेली चैनल में मैं हूँ प्रेड़ना और हम आज जाने वाले हैं कि कई पधतियों से आयवें देख डाइट तरेपी और हम रेमिडिस से किस तरीके से फिल्यूपिन ट्यूब्स को हेल्दी किया जा सकते हैं हमारे बहुत सा किसा शेयर करने वाली जो कि बहुत इंक्लूजिव है आप हमें अपने विचार कॉमेंट करके जरूर शेयर करें कि आपको वीडियो कैसे लगता है क्या आप किसी और विशे पर जानकारी चाहते है या फिर आपकी कोई समस्या है तो उससे संबंदित यूटूब सहली का वी यह है उसका प्रमुफ कारण है वात दोश वात दोशों को भी दूर करने के तरीके जानेगे कई बार इनफैक्शन जो कि हमेशा लक्षन प्रकट नहीं करते लेकिन आपकी बोडी में एक्जिस्ट करते हैं पी आईडी पानी भरा होना स्कार टेचू एडिशन आदे इनफै प्रॉब्लम्स आती है और यह भी एक रीजन होता है कि उतके ट्यूब में ब्लॉकिज आजाता है कई बार प्रीविएस एक्टॉपिक प्रिग्नेंसी अगर हुई है तब भी हो जाता है कई बारस है कि आपके कोई सर्जरी हुई उस वजह से भी फेलोपिन ट्यूब लॉग से अंडा निकलता है तो गरभाशे केसे आता है उस ट्यूब की माध्यम से या तर वो ट्यूब ही वह स्थान है जहां एग औरस फोम मिलते हैं एग फर्टिलाइस होता है इसलिए ट्यूब्स का हेल्दी होना बहुत ज़रूरी है चलिए अब जानते हैं कि ट्यूब्स अच्छा बात की है कि आपको यह पूरी तरह ठीक करता है प्रॉब्लम को जड़ से साफ कर देता है तो आए जानते हैं अगर वात दोश है उसको दूर करना है तो तिल का तेल या कैस्टर ओयल का पैक अपने लोवर अब्डुमिन पे नाभी के नीचे का जो यूट्रस फिल इसलिए हलका गुड़वना ओयल का इस्तमाल करें और मसाज़कर हो जाती है तो उसके बाद गरम पानी में भिगोए हुट ओविल से आप अपने बॉड़ी को कवर कर सकते हैं जिससे की ओयल का अब्सॉप्शन हो जाए या फिर हाट वाटर बैग या बॉटल से सिखाई कर स है तो होता है प्लांट बेस्ट प्रोटीन आप अगर प्रोटीन लेंगे तो आपकी इमनिटी पी फर्क पड़े का युकरस की मांस पेशियां भी अच्छी होंगे और हॉर्मोन्स को भी संतुलित करने में हेल्पन लेगा प्रोटीन की हेल्प से दूसरी चीज है आपको बताओं वह है नीबू लिमन विटमिन सी सबसे पावरफॉल एंटियोग्सिदेंट होता है जिन चीजों में विटमिन सी है आप उन सब को समझ लें मेरे वीडियो देखें एंटियोग्स पर विटमिन सी पर और उन फूड को प्रारिटी से अपने खाने में चीज़ेंटियों ज़रूरी है इसके साथ ही आप ग्रीन टी ले सकते हैं कैममाइल टी ले सकते हैं जो भी पर्टिलेटी टी मैंने बताई हूसमें से कोई भी जिसका स्वाद आपको अच्छा लग रहा हो जो आपकी केस में उप्यूपत हो आपको ले सकते हैं आयर मेदिक पर सर्च करें जो भी आयरविदिक सेंटर आपको मिलता है आप महां पर जाकर उतरबस्ती पद्धती से अपनी ट्यूब्स का इलाज करा सकते हैं लेकिन उसमें भी आपको डाइट फॉलो करना पड़ेगा तब ही अच्छे रिजलत आएंगे अधरक, हल्दी, अजवाइन, तेजपत्ता, इनकी चाय, चाय आप सबको मिला के बनाएं, अलग-अलग बनाएं, जिस भी तरीके से आप पसंद करते हूं, इनकी चाय आप ले सकते हैं, यह बहुत जादा फायदा करने वाला है आपको इन केसे में, अजवाइन की दूनी, कोई सारी stretching exercises हैं, bending exercises हैं, जो कि आपके pelvis की तरफ, नाभी की नीचे जो आपके अंग हैं, उनमें रख्त प्रवाह बढ़ाते हैं, लगब दे वाल पोजिशन, रनिंग, जोगिंग, रसी कूदना, जो भी physical activity आप कर सकते हैं, कीजिए, जादा नहीं, केवल 20 मिनिट रोज और sun exposure रखिए, इससे आपका तनाव भी कम होगा और आपके अंदर endorphins, feel good hormones बनेंगे, जिससे की आप बहतर महसूस करेंगी, और मन के अंदर positivity होगी, तो आपको positive काम करने के लिए भी motivation रहेगा, और definitely फिर आप diet, remedies, जो करेंगे, उसके result आपको मिलेंगे, उमीद करती हूँ, ये